नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। लेकिन जैसे कई बार आजकल हो रहा है, सिर्फ मेरी नज़र नहीं रहती है, एक बहुत ही विशिष्ट मेहमान की भी नज़र रहती है मेरे साथ साथ। आज हम बात करेंगे, दरअसल प्रोवोकेटिंग पॉइंट है, अखिलेश यादव ने अभी एक पॉलिटिकल भाषण में एक ही सांस में गांधी जी, नेहरू, बाकी राष्ट्रीय नेता और मोहम्मद अली जिन्ना का नाम ले लिया। तो नेचुरली विवाद खड़ा हो गया कि आप बाकी तमाम लोगों के साथ जिन्ना का कैसे नाम ले सकते हैं। हम एक ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जहां हर ऐतिहासिक कैरेक्टर, लीडर खासतौर से राष्ट्रीय नेता, उनको हम लोग यूनिडायमेंशनली देखते हैं। या तो भाई बिल्कुल अच्छे हैं या तो बिल्कुल खराब हैं, या तो देशभक्त हैं या फिर राष्ट्रद्रोह द्रोह हैं। वैसे ही कुछ बात मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में होती है। हमको जिन्ना के बारे में समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जिन्ना पाकिस्तान के संस्थापक बनने के पहले एक लंबे अरसे से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में किसी ना किसी तरह से जुड़े हुए थे। तो जिन्ना के बारे में आज बात करने के लिए मेरे बहुत पुराने मित्र सलिल मिश्रा, जो बहुत ही जाने माने इतिहासकार हैं, प्रोफेसर हैं मॉडर्न indian history के, अंबेडकर यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, वहाँ पे प्रो वाइस चांसलर भी रहे हैं। इनकी एक बहुत बड़ी अच्छी किताब आई थी बहुत साल पहले, a narrative of communal politics Uttar Pradesh 1937 से लेके उन्नीस सौ उनतालीस तक, 37 टू 39, the period जिसमें हम कह सकते हैं कि मोहम्मद अली जिन्ना का एक्चुअल ट्रांसफॉर्मेटिव जो चेहरा है, जो फाइनल चेहरा है, वो हमको देखने को जाके मिलता है। तो सलिल जी, हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
जैसा कि मैं कह रहा था अपने व्यूअर्स को इंट्रोडक्शन में, यूनिडायमेंशनल कैरेक्टर नहीं होते हैं, तो जिन्ना भी एक नहीं है, डिस्पाइट the fact कि आज की जो रेजीम है जिन्ना को एक ही सांचे में ढालना चाहती है। हमको जिन्ना को समझना जरूरी है, क्योंकि हमारा राष्ट्रीय आंदोलन जो है बहुत दौर से गुजर के आया। तो एक इतिहासकार जिन्होंने इन चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से देखा है, जिन्ना के बारे में जरा हमें समझाइए कि हमें जिन्ना को कितने जिन्ना हैं। Let me put it that way.
नीलांजन, ये काफ़ी अहम सवाल है। और पहली बात तो ये कि जो बड़े-बड़े नेता होते हैं उनकी लंबी ज़िंदगी में, लंबे पॉलिटिकल करियर में वो काफ़ी दौर से गुजरते हैं, वो एक तरह से नहीं रहते, चाहे वो गांधी हों, राम मोहन राय हों, जवाहरलाल नेहरू हों, समाजवादी नेता हों, चाहे सावरकर हों, जिन सावरकर ने अठारह सौ सत्तावन पे किताब लिखी तो उन्होंने हिंदुत्व बाद में लिखी पंद्रह सोलह साल में।
चाहे सावरकर हों। जी। जी।
तो सारे नेता अलग अलग दौर से गुजरते हैं। ये बात बाकियों पे लागू होती है, ये बात मोहम्मद अली जिन्ना पर भी लागू होती है। मैं जिन्ना की राजनीति को लगभग तीन अलग अलग दौरों में मैं रखना चाहूँगा।
जी। जी।
वो शुरू में कांग्रेस के सदस्य थे, मुस्लिम लीग में तो 1913 तक थे भी नहीं, मुस्लिम लीग तो 1906 में बन गई थी, वो 1913 में ही गए थे और वो गए इसलिए थे कि मुस्लिम लीग को कांग्रेस के नज़दीक लाने का उनका काम था।
जी। जी।
तो पहला दौर तो उनका
कहते हैं कि कांग्रेस के नेताओं ने सजेस्ट किया था कि आप कोशिश करके
कुछ कहा था कि मुस्लिम लीग के साथ एक कनेक्टिविटी जोड़नी है, तो जैसा होता ना कि आप अपने आदमी को भेजते हैं, तो जिन्ना को भेजा और जिन्ना ने जाते ही जाते कहा कि सेल्फ गवर्नमेंट, आज़ादी, इस तरह की बातें जो कि मुस्लिम लीग के प्लेटफॉर्म पे कभी नहीं होती थी, वो तो बड़ा प्रो ब्रिटिश ऑर्गेनाइजेशन था, जिन्ना के जाने के बाद होने लगी।
जी। जी, बिल्कुल।
तो उन्होंने एक तब्दील तब्दीली आई उनके जाने के बाद से। 1920 के बाद में एक बहुत बड़ा बदलाव आता है जब गांधी के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन होता है और जिन्ना जो कि पुरानी तरह की राजनीति का प्रतिनिधित्व करते हैं, मॉडरेट नरम राजनीति है,
गांधी जी गांधी जी के मास कैरेक्टर देने की जो कोशिश थी उसको
उससे वो नहीं पसंद करते। और बहुत सारे और भी नेता थे जैसे कि तेज बहादुर सप्रू थे, चिंतामणि थे, पुराने लिबरल लीडर्स, वो भी कांग्रेस से अलग हो जाते हैं। जिन्ना भी उस दौरान में कांग्रेस से अलग हो जाते हैं, इसलिए वो उसका बिल्कुल समर्थन नहीं करते हैं कि कॉमन लोगों को, किसानों को, मजदूरों को, सामान्य लोगों को राजनीति में लाया जाए।
जी।
वो बहुत अनीज कम
मतलब राजनीति बेसिकली एलिटिस्ट थी उनके।
एलीट बड़े लोगों की, मिडिल क्लासेस की होनी चाहिए जो कि अपनी मांगे रखें, अपनी डिमांड रखें, लोगों के बिहाफ पे रखें, लेकिन लोगों की शिरकत राजनीति में नहीं होनी चाहिए। इसको लेकर एक असहजता बहुत सारे नेताओं में थी। तो ये गांधी का तो बड़ा ही रेडिकल प्रोग्राम था 1920 में, तो वो अलग हो गए और अलग होने के बाद 10 साल वो अजीब एक कंफ्यूजन और एम्बिवेलेंस के
जी। एक चीज़ मैं आपको रोकूँगा 1920 में अलग हुए थे, उसी समय गांधी जी ने भी खिलाफत आंदोलन को असहयोग आंदोलन के साथ लाने का एक प्रयास किया था।
जोड़ दिया था। जी बिल्कुल।
हिंदू मुस्लिम यूनिटी को बिल्कुल राष्ट्रीय प्लेटफॉर्म पे लेके आया था। उससे भी जिन्ना को जरा परेशानी थी मुझे जितना समझ
जिन्ना को लगता था कि वो कोई भी कदम जिसमें कि कॉमन लोग, कॉमन इश्यूज पॉलिटिक्स में आ जाएँगे, वो बड़ा एक्सप्लोसिव और सबवर्सिव हो जाएगा, तो वो बहुत ही असहज थे। तो इसको लेकर भी जिन्ना को भी थोड़ी सी दिक्कतें थी, ये बिल्कुल सही बात है। बीस के दशक में जिन्ना एक कंफ्यूजन, एक कंफ्यूजन के दौर से गुजरते हैं, असमंजस के दौर में हैं। कभी वो चाहते हैं कि मुस्लिम लीग को बड़ा एक एंटी ब्रिटिश प्लेटफॉर्म बनाया जाए, वहां पर उनका विरोध किया जाता है, बहुत सारे मुस्लिम लीग के नेता उनका विरोध करते हैं। वो चाहते हैं कि मुस्लिम लीग को कांग्रेस के नज़दीक में लाया जाए, वो कांग्रेस के सामने थोड़ी सी शर्तें रखते हैं जो कि कांग्रेस को कुछ नेताओं को स्वीकार्य नहीं है, मंजूर नहीं है। तो वो कभी मुस्लिम लीग की तरफ तो कभी कांग्रेस की तरफ, कभी कहीं और जाते रहते हैं। और 1930 तक वो लग, लगता है कि वो ट्रैवल कर रहे हैं अलग अलग जोन में, अलग अलग विचारधाराओं में। 1930 के बाद में बहुत ही स्पष्ट रूप से अलगाववादी, सेपरेटिस्ट, कम्युनल तरह के फॉर्मेशन का वो प्रतिनिधित्व करते प्रतिनिधित्व करते हैं।
और सैंतीस के बाद में वो उनका मानना है कि
तो ये कैसे एक्सप्रेस, जब 1930 के बाद वो कम्युनल राजनीति एक्सप्रेस करने लगते हैं तो ये किस तरह से एक्सप्रेस होता है?
वो इस तरह से एक्सप्रेस होता है कि भारत में मुस्लिम्स की आबादी लगभग 25 फीसदी थी।
जी।
तो उस समय ये माना जा रहा था कि अगर डेमोक्रेसी आएगी, हमारे समाज का लोकतांत्रिकरण राजनीति का होगा, तो ये 25 फीसदी आबादी का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व किस तरीके से किया जाएगा।
जी।
तो Jinnah की कुछ मांगे थी, उनका मानना था कि सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में कुछ वेटेज होना चाहिए, तो वन थर्ड तैंतीस फीसदी सीट्स मुस्लिम्स के लिए होनी चाहिए। पंजाब और बंगाल जहां पर कि उनकी मेजॉरिटी बहुत ही हल्की थी, चौवन फीसदी बंगाल में और तिरपन चौवन फीसदी पंजाब में, तो वहां की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसमें मेजॉरिटी स्टेटस उनका बरकरार रहना चाहिए, उनकी सीट्स आधी जरूर होनी चाहिए मुस्लिम्स की, जो मुस्लिम्स के लिए रिजर्व्ड हो।
पंजाब में। और सेपरेट इलेक्टोरेट का जो प्रोसेस था वो,
वो सेपरेट इलेक्टोरेट छोड़ने के लिए तैयार हैं Jinnah, हाँ उस समय तक तैयार थे।
वो तो उस समय तैयार है।
जो माइनॉरिटी प्रोविंसेस हैं, जैसे यूपी में मुस्लिम मुसलमानों की चौदह फीसदी की आबादी है, बिहार में बारह फीसदी है, बॉम्बे प्रेसिडेंसी में बारह चौदह फीसदी है, सेंट्रल प्रोविंस आज का मध्य प्रदेश है वहाँ तीन चार फीसदी है। जहाँ पर मुस्लिम्स इस तरह की माइनॉरिटी में हैं वहाँ पर उनके लिए एक वेटेज दिया जाए, मतलब उनको माइनॉरिटी का जो डिसएडवांटेज है उसको एक तरह से कॉम्पेंसेट, खमियाजा उसके लिए थोड़ी सी उनकी सीट्स बढ़ाई जाएं। ये तीन चार उनकी डिमांड है। अगर ये बातें पूरी हो जाती हैं तो फिर वो सेपरेट इलेक्टोरेट्स Jinnah छोड़ने के लिए तैयार थे। मुस्लिम लीग में बाकी और नेता थे जो छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे। लेकिन हुआ ये कि मुस्लिम लीग के बाकी और जो नेता थे, जैसे फजली हुसैन थे, जैसे मोहम्मद शफी थे जो पंजाब के बड़े नेता थे, ये ब्रिटिश सरकार के पास गए और कहा कि हम आपका समर्थन करेंगे अगर आप सेपरेट इलेक्टोरेट्स हमको दे देंगे।
हम्म।
तो ब्रिटिश ने जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया 1935 का, उसमें ये सारी बातें मान ली गई।
जी। हाँ।
तो Jinnah एक तरह से डिस्क्रेडिट भी हो जाते हैं।
हम्म।
Jinnah की कोशिश है कि कांग्रेस के साथ मिलके एक कुछ इस तरह का अरेंजमेंट किया जाए, वो तो नहीं चल पाता है। लेकिन जो मुस्लिम लीग के और नेता हैं,
जी।
फजली हुसैन, जो लॉयलिस्ट, जो प्रो ब्रिटिश नेता हैं, वो ब्रिटिश के साथ एक साठ-गांठ करके अपनी सारी मांगे मनवा लेते हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा बन जाती हैं। फिर Jinnah पूरी तरीके से इधर आ जाते हैं।
तो 1935 के चुनाव के बाद जो नए संविधान, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन ही कहेंगे उसको।
पुण्य जी जी Jinnah बड़े नेता थे, ये फजली हुसैन भी जानते थे, फजली हुसैन की डेथ हो गई थी 1936 में, कि वो ब्रिटिश के साथ मिलके आपको डिमांड तो दिलवा सकते हैं, लेकिन लोगों पर उनका कोई पकड़ नहीं है, वोटर्स पर कोई ज्यादा रीच नहीं है, उसके लिए Jinnah ज्यादा महत्वपूर्ण थे। मतलब when it comes to a popular appeal, reaching out to people, तब जाहिर सी बात है कि Jinnah ज्यादा बड़े नेता थे, वो एक ऑल इंडिया अखिल भारतीय स्तर के बड़े नेता थे। फिर Jinnah पूरी तरीके से मुस्लिम लीग की पॉलिटिक्स में आते हैं, कांग्रेस के साथ पूरा विरोध अपना शुरू करते हैं और कहते हैं कि ये हिंदू
तो अगर हम जो राष्ट्रीयवाद जो है, राष्ट्रवाद जो है, उसको हम लोग समझने की कोशिश करें तो ये कि मुस्लिम्स आर अ नेशन, जो एक तरह से जो हमारा जो कांग्रेस की जो मुख्य धारा थी, जो gandhi जी ने आर्टिकुलेट किया, बाकी नेताओं ने आर्टिकुलेट किया, जो एक सिविक और टेरिटोरियल नेशनलिज्म जिसको हम लोग बोलते हैं कि राष्ट्र क्या है, कि एक टेरिटरी है, एक सर्टन सिविक ऑर्डर है, या एक धर्म के आधार पर एक कौम है, एक जाति है, एक पीपल है।
जी।
यही यही विचार हिंदू राष्ट्रवाद की तरफ से देखा जाता है। सावरकर भी आर्टिकुलेट करते हैं अपनी किताब हिंदुत्व में, जिसके बाद राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का एस्टैब्लिशमेंट होता है 1925 में, और हिंदू कम्युनलिज्म का दौर भी 1920 के बाद खूब जोर पकड़ता है। तो ये पैरेलल ट्रैजेक्टरीज आप हमको देखने को मिले, जैसे कि आप समझा रहे हैं कि एक तरफ तो मुस्लिम कम्युनलिज्म Jinnah के लीडरशिप में और दूसरी तरफ राष्ट्र राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और हिंदू महासभा के जो थोड़े बहुत जो एक्सट्रीम एलिमेंट थे, काफ़ी लोग जो कांग्रेस से हटके जो अलग हो गए थे, या सावरकर जैसे लोग एक हिंदू कम्युनलिस्ट आइडिया को आर्टिकुलेट कर रहे थे। तो ये तीन धाराएँ जो हैं हमको देखने को मिलती है 1930 के दशक में। क्या ऐसा सही है?
बिल्कुल, मैं तीन क्या, मैं तो दो ही धाराएँ कहूँगा। एक तो धारा वह है जिसकी कि आपने बात की जी,
मतलब आप कहेंगे कि बेसिकली हिंदू राष्ट्रवाद और मुस्लिम राष्ट्रवाद जो उसको Jinnah आप बोल रहे थे, एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री फोर्सेस थे।
वो एक दूसरे का विरोध तो कर रहे थे, लेकिन राजनीति की उनकी समझ, उनके defining principles, basic digits of politics, वो बिल्कुल एक से थे।
जी, उसको strengthen कर रहे थे।
और वो प्रिंसिपल्स वही थे कि जो एक धार्मिक समुदाय है, रिलीजियस कम्युनिटी है, वो सिर्फ रिलीजियस कम्युनिटी नहीं है, वो एक पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूएंसी भी है।
जी, तो दोनों को एक दूसरे के स्ट्रेंथ से स्ट्रेंथ मिलती थी।
दोनों एक दूसरे को मजबूत करते थे। जवाहरलाल नेहरू का बड़ा हिस्टोरिक स्टेटमेंट है that one communalism does not end the other, they both reinforce the other and both of them become fat. वो रा, एक्चुअल राष्ट्रवाद को कमजोर करते हैं, एक दूसरे को बहुत मजबूत करते हैं। अगर एक किसी छोटी सी जगह में मुस्लिम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है तो वो जस्टिफिकेशन बन जाता है उसके विरोध में हिंदू पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का, और हिंदू है तो वो मुस्लिम बन जाता है, पंजाब में सिख भी बन जाता है, और भारतीय राष्ट्रवाद कमजोर होता है।
जी।
इसलिए उसका आधार क्या था भारतीय राष्ट्रवाद का, जैसा कि आपने बताया कि जो भी शख्स यहाँ पर रह रहा है उसका कोई भी धर्म है, कोई भी जाति है, उसकी कोई भी क्षेत्र से आता है, कोई भी कल्चर है, कोई भी भाषा है, वो एक ओवरऑल इंडियन नेशन का हिस्सा है। ये टेरिटोरियल नेशन है, ये रिलीजियस नेशन नहीं है।
जी।
इसके बरक्स, इसके विपरीत जो विचार आता है 1920 के दशक में और 30 में, वो बहुत मजबूत होता है। सावरकर मजबूत करते हैं, Jinnah भी मजबूत करते हैं। वो ये है कि ये धार्मिक समुदाय अपने आप में एक नेशन है, अपने आप में राष्ट्र है, इनके आधार पर इनको प्रतिनिधित्व, इनका प्रतिनिधित्व करते हुए मांगे रखी जाती हैं कि मुस्लिम डिमांड ये है, हिंदू डिमांड ये है, और वो एक तरह से जो बंटवारा करते हैं उससे हमारा राष्ट्रवाद तब भी कमजोर होता था और आज भी कमजोर होता है। इसलिए हमारा राष्ट्रवाद आप भी आज भी एक ऑनगोइंग प्रोसेस है, it's an ongoing process.
जी।
तो इस तरह की डिमांड आज भी हमारा जो इंडियन कॉम्पोजिट इंडियन नेशन है उसको कमजोर करती है।
हम्म। अक्सर ये कहा जाता है, खासतौर से कुछ खास जो एक पर्टिकुलर एंटी कांग्रेसिज्म की जो राजनीति, एंटी कांग्रेसिज्म मैं मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन एक पूरी जो कांग्रेस की जो नेशनलिज्म और जो राष्ट्रवाद के प्रति जो एक पर्सपेक्टिव है उसको जो अटैक करते हुए कहा जाता है कि अगर स्पेसिफिकली nehru का नाम लिया जाता है और कुछ नेताओं का नाम लिया जाता है, अगर कांग्रेस के नेता Jinnah को पावर स्ट्रक्चर में एकोमोडेट कर लेते तो पाकिस्तान नहीं बनता। तो मूल रिस्पॉन्सिबिलिटी पार्टीशन की कांग्रेस के नेता लेड बाय जवाहरलाल nehru हैं।
ये एक 1930, एक 1937 में और 1928 में दो घटनाएँ थी जिनके आधार पर ये बात कही जाती है।
जी।
1928 में एक nehru रिपोर्ट मोतीलाल nehru और तेज बहादुर सप्रू ने तैयार की थी, जो साइमन कमीशन को उनका जवाब था।
जी। जी। जी।
वो सिर्फ कांग्रेस ने नहीं थी, वो एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस ने की थी।
जी बिल्कुल।
तो मुस्लिम लीग की डिमांड को ये लोग मानने को तैयार भी थे कि लेकिन ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में बाकी और भी सदस्य थे, हिंदू महासभा के सदस्य थे, उन्होंने नहीं मानी।
जी।
तो अंत में जो nehru रिपोर्ट बनी उसका विरोध मुस्लिम लीग ने भी उसका विरोध किया और हिंदू महासभा ने भी उसका विरोध किया।
जी।
हमारे मेन स्ट्रीम जो नेशनलिस्ट लोग थे उन्होंने उसका समर्थन किया, इसलिए कि राजनीति में थोड़ी गिव एंड टेक चलती रहती है। आज आप कुछ देते हैं, फिर दस साल बाद कुछ और होता है, ऑनगोइंग प्रोसेस होता है। दूसरा 1937 के चुनाव के बाद में माना जाता है कि यूपी में एक कोalition सरकार कांग्रेस और मुस्लिम लीग की बन सकती थी, लेकिन वो बहुत, मैंने तो बहुत उस पर रिसर्च की है, Jinnah खुद उस समय तक नहीं चाहते थे। उस समय तक Jinnah के भी इंटरेस्ट में वो भी चाहते थे कि मुसलमानों का अखिल भारतीय स्तर पर एक अलग मंच बने, एक अलग प्लेटफॉर्म बने और उसके आधार पर डिमांड रखी जाए। वो नहीं चाहते थे कि ये मंच जो है वो इंडियन नेशनल उसमें एब्जॉर्ब हो जाए, अकोमोडेट हो जाए, इसलिए कि वो फिर कमजोर बन जाएगा।
जी।
तो उनका मानना होता था, Jinnah का मानना 1937 में, पहले नहीं था, 1937 में यह मानना हो गया था कि हमारी मजबूती इसी बात में होगी कि हम एक अपना अलग मंच बनाएँ, अलग प्लेटफॉर्म बनाएँ, अलग अपनी डिमांड रखें और ब्रिटिश भी तब हमारी बात ज्यादा सुनेंगे। अगर हम कांग्रेस के नजदीक चले गए तो फिर ब्रिटिश हमारी बात नहीं सुनेंगे। तो 1937 के बाद से बिल्कुल ही लगातार पैरेलल अलग Jinnah पॉलिटिक्स करते हैं, वो खुद नहीं चाहते हैं। मुस्लिम लीग के कुछ मेंबर्स हैं यूपी में, खलीकुज्जमान जैसे थे, वो चाहते थे कि थोड़ा कांग्रेस के साथ एक वो बने, लेकिन Jinnah इसके बिल्कुल विरोध में थे।
हम्म। जी। हम अक्सर कहते हैं कि एक जो मुस्लिम इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसी की हम बात करें, जिस तरह से हम लोग हिंदू पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूएंसी की भी बात करते हैं, वो बन तो गई 1920s के दशक से, लेकिन अल्टीमेटली फुल्ली जाके उसका फ़ायदा जो है, जो ओवरवेलमिंग सपोर्ट जो मुस्लिम लीग को मिलता है वो 1936 के चुनाव में, और उसके बाद ओवरवेलमिंग स्वीप जो होता है 1945-46 के चुनाव में जाके जो होता है।
अच्छा जी।
कांग्रेस को एक तरह से बिल्कुल मुस्लिम जो कॉन्स्टिट्यूएंसी सेपरेट इलेक्टोरेट जो थी उसमें बिल्कुल सपोर्ट नहीं मिलती है। इसकी क्या वजह थी कि मुस्लिम राष्ट्रवाद जिसको Jinnah ने आर्टिकुलेट किया हुआ इतना सक्सेसफुल हो गया?
हाँ, 1937 तक तो ये एक ओपन एंडेड क्वेश्चन है, ये मतलब इस पर फुल स्टॉप नहीं लगा है।
जी।
1937 तक Jinnah की राजनीति के परिणाम स्वरूप और ब्रिटिश के जो एफर्ट थे, एक सेपरेट मुस्लिम पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूएंसी बन जाती है।
जी।
चार सौ पचासी सीटें, one third central legislative assembly में, वेट माइनॉरिटी प्रोविंसेस में वेटेज वगैरह वगैरह, वो सारा।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन दो तो पहला एक लड़ाई का पहला कदम तो पूरा हो गया कि मुस्लिम कॉन्स्टिट्यूएंसी तो पॉलिटिक्स में बन गई, लेकिन उसको कैप्चर Jinnah नहीं कर पाते, मुस्लिम लीग कैप्चर नहीं कर पाती।
हम्म।
पंजाब में वो यूनियनिस्ट पार्टी में चला जाता है, बंगाल में भी नहीं मिलता है, फजलुल हक में प्रजा कृषक पार्टी।
बंगाल में फजलुल हक हाँ बिल्कुल।
तो Jinnah का सबसे बड़ा एक क्राइसिस या संकट या डिलेमा ये है, जो कि अडवाणी के भी साथ रहा था, चूंकि आपने आज पर रिसर्च करी तो आप जानेंगे कि आपने अपनी मेहनत से एक कॉन्स्टिट्यूएंसी तो बना दी, उसको कंचा
जी। लेकिन हिम्मत नहीं है कि ये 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 एक्चुअली मेरे पीछे आएगी।
उसको कैप्चर नहीं कर पा रहे हैं आप, कैप्चर किसी और ने कर लिया है।
हाँ। जी।
तो अब आपका सेकंड स्टेज ऑफ स्ट्रगल ये होता है कि इस कॉन्स्टिट्यूएंसी को कैसे कैप्चर किया जाए, लोगों के दिल और दिमाग पे कैसे असर डाले।
जी। तो Jinnah ने कैसे किया? यहाँ तो अडवाणी नहीं कैप्चर कर पाए, वो तो नरेंद्र मोदी ने कर लिया कैप्चर, लेकिन Jinnah ने ही बनाया और Jinnah ने ही कैप्चर किया, वो कैसे हुआ?
Jinnah उन वो तो जी जी। तो ये दो ये दो फॉर्मेशंस को Jinnah वो ही Jinnah में हम देख सकते हैं। तो Jinnah, हाँ हाँ, तो एक Jinnah तो 1937 तक हैं, जबकि एक उन्होंने सक्सेसफुली सफलतापूर्वक एक मुस्लिम कॉन्स्टिट्यूएंसी तैयार कर दी है, लेकिन खुद कैप्चर ना तो मुस्लिम लीग कर पा रही है ना Jinnah कर पा रहे हैं।
तो दो Jinnah हो गए। जी। नहीं कर पाए। बिल्कुल।
उसके बाद उन्नीस सौ सैंतीस से पहली बात तो वो कांग्रेस की सरकारों के खिलाफ बहुत ही विरुलेंट, बहुत ही विशस और नेस्टी कैंपेन कि ये हिंदू राज है और वंदे मातरम है और gandhi की स्कीम जो है वो एंटी मुस्लिम है और उर्दू भाषा को वो किया जा रहा है, बहुत सारे इश्यूज उठाते हैं और वो धीरे धीरे मुस्लिम्स को कंसोलिडेट करते हैं।
बिल्कुल। जी।
जब कांग्रेस, जब क्विट इंडिया होता है, कांग्रेस के नेता जेल में चले जाते हैं और कांग्रेस बैन हो जाती है, वो दौर है जबकि मुस्लिम लीग को बहुत सफलता मिलती है लोगों तक पहुंचने में। उसके अंदर जो डिफरेंसेस हैं मुस्लिम पॉलिटिक्स में, उसको भी Jinnah काफ़ी सफलता से, चाहे सिंध है, चाहे पंजाब है, चाहे बंगाल है, उसमें वो वो कर पाते हैं। तो 1945-46 में जो अगले जो जनरल इलेक्शंस होते हैं, जो कि पाकिस्तान के आधार पे होते हैं, पाकिस्तान की डिमांड 1940 में आ गई थी।
जी। 1940 में लाहौर कॉन्फ्रेंस में रेजोल्यूशन में अडॉप्ट होती है।
हाँ, तो उसके बाद जो उसके बाद जो लामबंदीकरण, जो मोबिलाइजेशन मुस्लिम्स का होता है, वो पाकिस्तान के आधार पे होता है कि आपका अपना होमलैंड होगा, आप भारत, आज़ाद भारत में रहेंगे तो कोई आपकी बात नहीं सुनेगी तो
जी। तो बस तब डिबेट ये होती है कि क्या कौन सी टेरिटरी पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूट करेगी,
हाँ हाँ वो तो होती है, लेकिन वो उनका मानना है, वो कहते ये हैं कि जो जो प्रोविंस मुस्लिम मेजॉरिटी के हैं, मतलब Punjab, Bengal, Sindh, north west frontier provinces, ये चार पूरे के पूरे, ये हमारा पाकिस्तान बनेंगे।
वो पाकिस्तान होना चाहिए। जी। जी।
और इसके आधार पे बहुत बड़ी बहुत बड़ी कैंपेन मोबिलाइजेशन होती है, वो काफ़ी सफल रहती है।
कैंपेन होती है पैंतालीस छियालीस की।
कांग्रेस उस समय तीन साल तो कांग्रेस बैन है बिल्कुल क्विट इंडिया के बाद में, कांग्रेस कहीं पर है ही नहीं।
बिल्कुल क्विट इंडिया का।
तो जब 1945-46 में चुनाव होता है तो काफ़ी बड़े पैमाने पे उसमें जीत मिलती है।
और बहुत टैक्टफुली उस क्विट इंडिया मूवमेंट के बाद Jinnah उसके साथ बिल्कुल शामिल नहीं होते, अंग्रेज़ों के साथ पूरी तरह से कोलैबोरेटिव रोल होता है, जिस तरह से यहाँ देखने को मिलता है कि सावरकर का भी कोलैबोरेटिव रोल होता है ब्रिटिश के साथ।
नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल, बहुत
तो दोनों एक दूसरे के एक्टिविटीज़ को मिरर कर रहे होते हैं उस पूरे दौर में।
बिल्कुल बिल्कुल। पंजाब में मुस्लिम लीग की सरकार बनने में, बंगाल में ब्रिटिश काफ़ी मदद करते हैं, तो वो हिस्से जो कि पाकिस्तान के लिए मांगे जा रहे हैं वहां पर मुस्लिम लीग की सरकार बन जाती है उन्नीस सौ बयालीस, ग्यारह, इकतालीस, बयालीस के दौर में।
जी।
और ब्रिटिश और वॉर को लेके सावरकर और Jinnah दोनों की पोजीशन बिल्कुल वही है कि हम आपको वॉर में, वर्ल्ड वॉर में, ब्रिटिश में आपको सपोर्ट करेंगे, लेकिन उसके बदले में आप हमको क्या देंगे, आप हमको पहचानिए, हमको एक मान्यता दीजिए।
बिल्कुल। जी। दोनों देख रहे थे कि वॉर में हम होंगे तो हम अपने कौम को सपोर्ट कर पाएंगे, उसको स्ट्रेंथन कर पाएंगे। ये मान रहे थे कि हिंदू समाज जो है ज़्यादा सिक्योर होगा, ज़्यादा आर्म्स में ट्रेनिंग होगी, और उसी तरह से इनको लग रहा था कि इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी भी आ, कर पाएगी।
बिल्कुल, तो वो बिल्कुल कांग्रेस को के एक्सपेंस पे कांग्रेस को कमजोर करते हुए, इसलिए कांग्रेस की पोजीशन उस समय बिल्कुल अलग है।
जी।
ये कोशिश है कि ज्यादा से ज्यादा बड़ा सपोर्ट लिया जा सके।
और क्या इस पैंतालीस छियालीस के चुनाव के बाद, कैबिनेट मिशन के आने के बाद Jinnah पूरी तरह से उसी पाथ को परस्यू करते हैं कि वो कैबिनेट मिशन के प्रपोजल्स को रिजेक्ट करते हैं, डायरेक्ट एक्शन कॉल देते हैं। उसके बाद तो मतलब ये कह सकते हैं कि partition became an absolute certainty, सिर्फ ये बचता है कि कैसे होगा, किस तरह से होगा और कब होगा।
Jinnah एक कॉमन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के लिए तैयार नहीं होते हैं।
जी।
कांग्रेस के नेताओं ने कैबिनेट प्रपोजल को इसलिए भी स्वीकार किया था कि उनकी एक बहुत बड़ी मांग थी कि हमारा संविधान बनेगा एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा, तो उसको ब्रिटिश मान लेते हैं, तो वो nehru के लिए एक बहुत बड़ी बात है।
जी।
फिर Jinnah तैयार नहीं होते हैं उसके लिए, इसलिए कि वो कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली तो अलग-अलग होनी चाहिए, जो पाकिस्तान पोटेंशियली जो पाकिस्तान एरियाज हैं, मतलब पंजाब, बंगाल, उनकी अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी होनी चाहिए।
जी जी। जी।
वो डायरेक्ट एक्शन डे की कॉल देते हैं, जिससे कि सांप्रदायिक हिंसा के एक बहुत बड़ा दौर शुरू होता है।
बहुत।
5000 लोग कैलकाटा में, फिर नोआखली में, फिर 7000 बिहार में, फिर बॉम्बे में, फिर यूपी में, और अंततः पंजाब में गढ़मुक्तेश्वर में 300 लोग लगभग मरते हैं, और मार्च, फरवरी मार्च 1947 के आसपास तक पंजाब में पहुंच जाता है।
उसके बाद नोआखाली, यहाँ तक दिल्ली के बिल्कुल पास गढ़मुक्तेश्वर में भी बहुत। जी।
तो बिल्कुल ही हमारे नेता जो हैं कांग्रेस के, वो परेशान हो गए हैं कि तो सिविल वॉर सिचुएशन है, इसको कैसे हैंडल किया जाए।
बिल्कुल। हाँ।
तब लगता है कि पार्टीशन को स्वीकार करना एक
तो फाइनली पार्टीशन हो जाने के बाद, माउंटबैटन प्लान आने के बाद, पार्टीशन उस एक भयानक एक हिंसा के दौर से होने के बाद पाकिस्तान का गठन होता है। फिर क्या Jinnah का कुछ हृदय परिवर्तन होता है जिसके बारे में अक्सर कहा जाता है, bjp के नेता लाल कृष्ण आडवाणी, जसवंत सिंह जैसे लोग जाके ऐसा लगता है कि वो कहते हैं ultimately Jinnah was a secularist.
कि कांग्रेस के नेताओं ने उन्हें मजबूर कर दिया।
नहीं, मैं तो बिल्कुल सहमत नहीं। अपनी व्यक्तिगत ज़िंदगी में Jinnah ज़रूर सेक्युलर रहे होंगे, अपने लाइफस्टाइल में तो ठीक है, वो सावरकर के बारे में भी है।
नहीं, ये तो खैर एक पैराडॉक्स देखने को मिलता है कि कि कम्युनल पॉलिटिशियंस पर्सनली उतने रिलीजियस नहीं होते हैं, ये एक अलग चीज़ है। gandhi जैसे स्पिरिचुअल, हाँ, धार्मिक लोग थे, लेकिन अपने पॉलिटिकल ज़िंदगी में बिल्कुल कम्युनल पॉलिटिक्स नहीं प्रैक्टिस करते थे।
मौलाना आज़ाद और gandhi ये तो बहुत ही धार्मिक लोग थे अपने व्यक्तिगत जीवन में। हाँ, सावरकर एथीस्ट थे, वो बिल्कुल ही किसी रिलीजियस रिचुअल्स में उनका विश्वास नहीं था।
बिल्कुल।
आपने ज़्यादा काम किया है, आपने काम किया।
मैंने मैंने तो अपनी किताब में लिखा है कि जब gandhi और सावरकर की पहली मीटिंग लंदन में 1906 में हुई थी तो सावरकर ने gandhi के लिए प्रॉन सॉर्ट करके बनाए थे और कहा था कि आप अगर प्रॉन नहीं खाएंगे, मांस नहीं खाएंगे तो अंग्रेज शासन से कैसे लड़ सकते हैं।
हाँ, बिल्कुल। हम्म, तो वो तो है ही, लेकिन अपनी व्यक्तिगत अपनी राजनीति में Jinnah Jinnah एक पूरा मुस्लिम कंसोलिडेशन के बहुत बड़े आंदोलन के नेता थे लगातार छह साल तक, सात साल तक, लगातार छह सात साल तक वो मुस्लिम्स को मोबिलाइज कर रहे थे एक खास प्लेटफॉर्म पे।
जी।
अब जब पाकिस्तान बन गया है तो कोई भी आंदोलन जब वो सरकार बन जाता है तो वो उस उन प्रक्रियाओं से, उस प्रोसेस से अपने आप को काट नहीं सकता है जिसके परिणाम स्वरूप वो सरकार बनी है।
हम्म। जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो जाहिर सी बात है कि Jinnah एक प्रो माइनॉरिटी, वहां पे माइनॉरिटी से मतलब था हिंदू, जब पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनती है तो वो एक प्रो माइनॉरिटी स्टेटमेंट देते हैं कि हमारी सरकार जो है हिंदू लोग मंदिर में जाएंगे, कोई ये जाएगा, वो सरकार का बिजनेस नहीं है।
जी। जी। तो वो भी एक तरह का टोकनिज्म का स्टेटमेंट देते हैं और उसी के आधार पर हम हम उनका असेसमेंट नहीं कर सकते।
बिल्कुल बिल्कुल, उस उस स्टेटमेंट से कुछ थोड़ी क्या हो गया, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, एक स्टेटमेंट है।
तो अल्टीमेटली ये होता है कि अगर हम बात को ख़त्म करें तो अल्टीमेटली ये है कि एक सर्टन पॉलिटिकल प्रोसेस से गुजर के Jinnah एक अनश्योर और एक कंफ्यूज्ड पॉलिटिशियन के तौर पे उनका खत, उनका देहांत होता है।
नहीं, मुझे नहीं पता, लेकिन निश्चित रूप से एक बहुत बड़ी Jinnah की सफलता है। मार्गरेट बर्क वाइट ने उनका इंटरव्यू किया और उन्होंने कहा कि हम एक दुनिया की बहुत बड़ी तीसरे या चौथे नंबर का हम देश बना रहे हैं और एक बहुत बड़ा मुस्लिम कंट्री है।
जी।
19वीं सदी के बाद से इस दुनिया से मुस्लिम कंट्री खत्म हो गए। ऑटोमन एम्पायर के जाने के बाद में एकदम से था कि कोई है ही नहीं, तो इसमें एक उनको ये भी बहुत संतोष था कि एक एक मुस्लिम पॉलिटी, एक मुस्लिम कंट्री हम इस्टेब्लिश कर रहे हैं। तो ये Jinnah को संतोष था, लेकिन वो मानते थे कि एक मुस्लिम कंट्री ऐसा होना चाहिए जो कि अपनी माइनॉरिटीज को अच्छी तरीके से ट्रीट करेगा।
ठीक।
तो ये तो एक एक एक्सेप्टेड जो कि नहीं हुआ, इसलिए कि इसलिए बिल्कुल
जो जो अल्टीमेटली जाके नहीं हुआ और लगभग हम लोग भी अल्टीमेटली उसी पाथ पे चल रहे हैं कि हम एक पाकिस्तान की एक मिरर व्यू बनते जा रहे हैं धीरे धीरे।
बिल्कुल Jinnah अपने दिल में क्या चाहते थे ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, ज्यादा महत्वपूर्ण ये है कि उन्होंने सात साल तक किस तरह की राजनीतिक गतिविधियों की वो शिरकत कर रहे थे और लीड कर रहे थे उनको।
जी। कि रियलिटी क्या हुई? जी। सलिल जी बहुत धन्यवाद। एक रैशनल तरीके से Jinnah के बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है हिंदुस्तान में, जो हमारे पॉलिटिकल स्पेस में आज देखने को नहीं मिलता है। या तो ब्लैक में देखा जाता है या वाइट में देखा जाता है। जो ग्रे एरियाज हैं उसको एक्सप्लोर नहीं किया जाता। तो आज हमने सलिल मिश्रा जी के साथ Jinnah के ब्लैक, ग्रे और वाइट्स को एक्सप्लोर किया। मैं उम्मीद करता हूं कि आज का जो डिस्कशन जो है आप लोगों के लिए बहुत ही इलस्ट्रेटिव और इंफॉर्मेटिव रहा होगा। इस कार्यक्रम को देखने के लिए बहुत धन्यवाद।